इस विडियो में दी हुई जांकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से झरूर प्यों करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदार और यह सर्दी, फ्लू, अलजी या गले में जलन के कारण हो सकता है। ड्रेस्पिक्योडी सिर्फ सूखी हेकिंग खांसी को कम करता है। यह हांखों से पानी आना, छीकने, नाक बहने या गले में जलन जैसे अलजी के लक्षनों से भी राहत देगा और आपकी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने में मदद करेगा। यह दवा सुरक्षित और प्रभावी है। ड्रेस पिक्योडी सिर्फ आमतोर पर कुछ ही मिंटों में काम करना शुरू कर देता है और प्रभाव कई घंटों तक रह सकता है। इसे डॉक्टर द्वारा बताए अनुसार लें। जब तक आपको अपने डॉक्टर से सलाह न दी जाए तब तक इसका इस्तेमाल बंद न करें। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। उप्योग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जाँच करें। इसे मापने वाले कप से नापे और मुझ से लें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। रेस्पिक्योडी सिर्फ भूजन के साथ या बिना भूजन की ये इसे लिया जा सकता है। लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए। पहुँचाता है। डेक्स्ट्रमितोफन हाइडरोब्रोमाइड एक कफ सप्रेसेंट है जो मस्तिश्क में कफ केंड की गतिविधी को कम करके खांसी से राहत देता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाई करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन ओन नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद। अगर आपको आपको एन्यवाद।